तीन सौ यूनिट मुफ्त पाएं, नाम लिखाएं और नाम न छूट जाए।
इसलिए सब लोग मिलकर के मदद करना।
तीन सौ यूनिट मुफ्त बिजली का दांव तो akhilesh yadav पहले ही लगा चुके थे, लेकिन इस बार उन्होंने चाल भी चली। अखिलेश ने तीन सौ यूनिट मुफ्त घरेलू बिजली देने का वादा दोबारा किया, लेकिन साथ में यह भी कहा कि जो लोग मुफ्त बिजली चाहते हैं वो फॉर्म भरें। फॉर्म में वही नाम लिखाएं जो बिजली के बिल में हो। जो लोग भविष्य में बिजली कनेक्शन लेना चाहते हैं वो राशन कार्ड के मुताबिक नाम लिखवाएं। इसके अलावा समाजवादी पार्टी घर घर अभियान चलाएगी।
कि जिनके पास वर्तमान में घरेलू बिजली के कनेक्शन हैं, उनके बिजली के बिल में जो नाम लिख करके आता है वही नाम लिखाएं। समाजवादी पार्टी कल से इसका अभियान चलाने जा रही है कि तीन सौ यूनिट जो लोग चाहते हैं उन्हें फ्री मिले, उनके लिए नाम रजिस्टर करने का काम, फॉर्म भरने का काम कल से इस अभियान को समाजवादी पार्टी शुरू कर रही है। इसीलिए मेरी अपील है, जिनके पास वर्तमान में घरेलू बिजली के कनेक्शन हैं, उनके बिजली के बिल में जो नाम लिख करके आता है वही नाम लिखवाएं। और जिनके पास अभी अभी घरेलू कनेक्शन नहीं है पर जो भविष्य में लेने वाले हैं, वो सभी लोग राशन कार्ड या आधार कार्ड में लिखा हुआ नाम ही लिखवाएं। ये अभियान समाजवादी पार्टी का कल से शुरू होने जा रहा है। तीनों तीन सौ यूनिट मुफ्त पाएं, नाम लिखाएं और नाम न छूट जाए।
अखिलेश के मुफ्त बिजली के वायदे पर बीजेपी के साथ गठबंधन में शामिल निषाद पार्टी के अध्यक्ष संजय निषाद ने सवाल उठाया।
जाट नाराज
पूछा, जब सत्ता में थे तब मुफ्त बिजली क्यों नहीं दी, अब ऐसी कौन सी जादू की छड़ी आ गई है?
कोई हिंदू मुसलमान राइट बताइए आप। जब उनकी सरकार थी तब तो किए नहीं। ऐसा कौन सा उनके अंदर गुण आ गया, किस नया कौन से स्कूल मिल गया है कि उनको आज के दिन होश आ रहा कि इन्हें फ्री चाहिए। हमारे लोगों को फ्री इलाज चाहिए, फ्री शिक्षा चाहिए। ऐसा नहीं कि मुलायम सिंह ने तो उन्हें अमेरिका पढ़ाने के लिए भेजा था और लोगों को, बच्चों को अमेरिका नहीं भेज पाए। हमारे लोगों को व्यवस्था चाहिए। बिजली किस तरीके से इन लोगों की सरकारें थी, बिजली के लिए लोग डंडे खाते थे, कैसे आंदोलन होते थे, किस तरीके की किसान।
जब अखिलेश से पूछा गया कि मुफ्त बिजली के लिए नाम लिखवाने के पीछे उनका मकसद क्या है, तो उन्होंने इसे चुनाव प्रचार का एक तरीका बताया।
औचित्य ये है कि हमें अपनी बात रखनी जनता के बीच में।
डेमोक्रेसी में और इलेक्शन कैंपेन में जो आप अपना मुद्दा है वो लेकर के जा रहे हैं, तो इस मुद्दे को हम जनता के बीच में और घर घर जाना चाहते हैं।
यूपी में विधानसभा चुनाव में पार्टियों ने मुफ्त वादों की झड़ी लगा दी है। akhilesh yadav भी मुफ्त के इस रेस में जीतने के लिए जी जान से जुटे हैं। विशाल पांडे के साथ रविंद्र कुमार।